Hello guys, I am Ricky and most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Physics देख रहे हैं और जो टॉपिक आज है वो है खगोल की एस्ट्रोनॉमी चल रहा है और इसमें प्रसिद्ध खगोलवेत्ता और उनका योगदान देख रहे थे कि जो जो खगोलवेत्ता हुए उनका खगोलिकी में क्या क्या योगदान हुआ, क्या क्या कंट्रीब्यूशन हुआ, इसको देख रहे थे हम लोग। आज जो देखने वाले हैं केप्लर साहब, गैलीलियो, न्यूटन और हर्षेल साहब का खगोलिकी में योगदान। मतलब क्या, केप्लर साहब ने खगोलिकी में क्या ना, क्या, क्या योगदान दिया, गैलीलियो साहब ने, न्यूटन ने और हर्षेल ने, इन चारों को हम एक ही साथ ले लिए हैं, केप्लर, गैलीलियो, न्यूटन और हर्षेल, क्योंकि सब में छोटा छोटा पॉइंट है। ऐसे अगर आप आंकिएगा कि केप्लर ने क्या योगदान दिया खगोलिकी में, तो वो कोई ऐसा मापक नहीं है जो इसके योगदान को सही सही नाप सके, क्योंकि उस समय में, उस जमाने में जब केप्लर साहब ने ये दिया गया उसमें कितनी साधन कम थी और उसके बावजूद भी ऐसे मतलब कि इस तरह के सिद्धांत को देना ये अपने आप में काबिल तारीफ की बात है। इसलिए लेकिन हाँ, छोटा छोटा पॉइंट है कुछ केप्लर साहब का, कुछ जो, जो कि मेन है उसको हम आपके सामने आज प्रेजेंट करेंगे। लास्ट तक बने रहिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। केप्लर साहब का योगदान, तो इसको, इसके लिए जो है केप्लर का ग्रहीय गति नियम, केप्लर साहब ने ग्रह के गति के नियम में क्या कहा, तो मूल रूप से जो आपको केप्लर के संबंध में मिलेगा वो होगा कि केप्लर का ग्रहीय गति नियम, मतलब केप्लर साहब ने ग्रह के बारे में जो, जो नियम दिया, ग्रह का जो गति नियम दिया, उसको हम लोग केप्लर के ग्रहीय गति नियम से जानते हैं। इसका पूरा नाम जो है जेहान्स केप्लर था, है ना, जोहान्स केप्लर। पूरा नाम क्या था? Johannes Kepler, Kepler, Johannes Kepler, Johannes होता है ये, ये है ना जोहानस केप्लर, ये था। और ये जो जब इसका जो जीवन काल है वह 1571 से है ना, 1571 टू 1630, 1571 से 1630 जो है ये इनका जीवन काल है। और इन्होंने सर्वप्रथम स्पष्ट किया कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ जो है वह दीर्घवृत्ताकार होता है। सूर्य के चारों तरफ जो ग्रह चक्कर लगाते हैं उनका जो पथ होता है वह कैसा होता है? दीर्घवृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार। किसके संबंध में कहा? तो ये कहा सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रह, इसको इलिप्टिकल कहते हैं। इलिप्टिकल मतलब दीर्घवृत्ताकार। तो इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रह, है ना, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ, चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ, है ना, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ जो है वह दीर्घवृत्ताकार होता है, अर्थात इलिप्टिकल होता है, या इसी को कहा कि अंडाकार। दीर्घवृत्ताकार कहिए, इलिप्टिकल कहिए, या इसी को कहा, क्या कहा गया, अंडाकार होता है, अंडाकार। आप देखते होंगे बहुत सारा ऐसा जो है फिगर आपके दिमाग में होगा। जब भी हम लोग ये फिगर बनाते हैं तो जैसे मान लीजिए यहाँ सेंटर में सन है, है ना, सन है, इसके चारों ओर का जो ग्रहों का ये इस तरह से हल्का अंडाकार, ये पूरा हल्का अंडाकार होता है, ऐसे टाइप से होता है। इस तरह से आपका जो है ये इसका इस तरह से पथ होता है ग्रहों का, और यहाँ ग्रह घूम रहे हैं, यहाँ घूम रहे हैं, इस तरह से जो ये ग्रह जो है इसमें घूमता रहता है। तो ये जो पथ है, इस पथ के बारे में किसने, जोहान्स केप्लर साहब ने कहा कि ये जो पथ है ये इलिप्टिकल है, दीर्घवृत्ताकार है, है ना, वृत्त नहीं है, दीर्घवृत्ताकार, मतलब या इसी को कह सकते हैं अंडाकार है, मतलब कि अंडाकार। ये जो है पूरा गोल नहीं है, हल्का जो अंडा का शेप होता है ये ये टाइप का, ये ये वाला गोल नहीं, ये वाला जो अंडाकार शेप है जो इलिप्टिकल है वह दीर्घवृत्ताकार में सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाला है, ऐसा जो है केप्लर साहब ने कहा। तो ये केप्लर का नियम, केप्लर का जो है ग्रहीय गति नियम हुआ कि इन्होंने क्या कहा कि जो भी ग्रह हैं जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वो किस पथ पे होते हैं, तो वो अंडाकार पथ पर होते हैं या दीर्घवृत्ताकार पथ पर, या उसको इलिप्टिकल आप जो भी कहिए, ये हो गया। तो ये दो पॉइंट जो था ये केप्लर साहब से था। अब है गैलीलियो, हमने देखा जोहान्स केप्लर के बारे में, ये उनकी जो है इनसे जुड़ी हुई और सारी बातें थी, लेकिन जो मोटा बात है, जो कि मेन बात है, वो यही था कि इन्होंने ग्रह के गति के नियम के बारे में कहा, इसलिए केप्लर का ग्रहीय गति नियम लिखा था, केप्लर का ग्रहीय गति नियम, है ना, तो वो उन्होंने कहा कि दीर्घवृत्ताकार है। अब हम आते हैं गैलीलियो साहब पे। गैलीलियो, इनका भी योगदान देखेंगे क्या है खगोलिकी में। <clears throat> जबकि आप जानते हैं कि गैलीलियो साहब को, है ना, गैलीलियो साहब को खगोलिकी का पिता, फादर ऑफ एस्ट्रोनॉमी भी कहा जाता है। तो गैलीलियो जो है इन्होंने 1564 से 1642, ये इनका जीवन काल है, 1564 से 1642 ये जो है इनका जीवन काल है। और ये एक इतालवी खगोलवेत्ता थे। कहाँ के थे? इतालवी, इतालवी खगोलवेत्ता। तो गैलीलियो कहाँ के थे? इतालवी खगोलवेत्ता थे। पंद्रह सौ चौसठ से सोलह सौ बयालीस जो है इनका जीवन काल था। और इन्होंने क्या कहा था, इसलिए इन्होंने गैलीलियो ने तो केप्लर और गैलीलियो दोनों समकालीन थे, मतलब कि जो लाइफ जो जोहान्स केप्लर और गैलीलियो दोनों जो है एक समकालीन थे। तो गैलीलियो ने केप्लर के विचारों का समर्थन किया, उन्होंने जो है केप्लर के विचारों का जो है उसको मतलब कि कहा कि समर्थन दिया कि गैलीलियो केप्लर साहब जो कह रहे हैं ग्रहों की गति के बारे में वो 100% सही कह रहे हैं। इस बात का समर्थन किसने किया? गैलीलियो ने कहा। तो गैलीलियो ने समकालीन केप्लर के केप्लर के विचार का समर्थन किया, केप्लर के विचार का समर्थन, केप्लर के विचार का समर्थन किसने किया? तो गैलीलियो साहब ने किया। ठीक है, 1609 में गैलीलियो ने अपवर्तक दूरबीन, कब? 1609 में गैलीलियो ने अपवर्तक दूरबीन दूरबीन की खोज की। देखिए अपवर्तक दूरबीन, अपवर्तक दूरबीन की खोज, है ना, इसी को अपवर्तक दूरबीन को इंग्लिश में कहेंगे रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप, रिफ्रैक्टर, है ना, रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप। अपवर्तक दूरबीन का खोज या आविष्कार किसने किया? तो गैलीलियो ने किया। अपवर्तक दूरबीन का खोज 1609 में अपवर्तक दूरबीन खोज या रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप का खोज किसने किया? गैलीलियो साहब ने किया। ठीक है, गैलीलियो ने बृहस्पति के चार उपग्रहों का क्या किया? बृहस्पति के चार उपग्रह, बृहस्पति के चार उपग्रह, है ना, जो बृहस्पति ग्रह है उसके चार उपग्रह तथा सूर्य का जो कलंक है, तथा सूर्य कलंक या सूर्य धब्बा जिसको बोलते हैं, तथा सूर्य कलंक या इसको सूर्य धब्बा भी कहते हैं, या सूर्य धब्बा। आगे जो है जब हम इसको खगोलिकी को और आगे बढ़ेंगे तो उसमें ये सब चीज मिलेगा। सूर्य कलंक क्या है, सूर्य धब्बा क्या है, इसको हम लोग जानेंगे। सूर्य धब्बा इसको बोलते हैं सन स्पॉट, है ना, सन स्पॉट, इसका भी पता लगाया, का पता लगाया। तो यह भी जो है ये योगदान किसका रहा? तो ये रहा गैलीलियो साहब का, है ना। गैलीलियो ने बृहस्पति के चार उपग्रह, बृहस्पति के चार उपग्रह तथा सूर्य कलंक या जिसको सूर्य धब्बा भी कहते हैं या इसको सन स्पॉट भी कहा जाता है ना, सन स्पॉट, इसका पता किसने लगाया? गैलीलियो ने, है ना। किसने लगाया? गैलीलियो ने। केप्लर के विचार का समर्थन किया। 1609 में अपवर्तक दूरबीन रेफ्रैक्टर टेलीस्कोप का खोज किया। बृहस्पति के चार उपग्रह तथा सूर्य कलंक या सूर्य धब्बा का भी पता लगाया। किसने? गैलीलियो साहब ने। और साथ ही गैलीलियो ने ही बताया कि सूर्य का निकटवर्ती तारा कौन है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। सूर्य का निकटवर्ती तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। ये किसने बताया? तो यह भी गैलीलियो ने बताया। सूर्य के निकटवर्ती तारा, सूर्य के निकटवर्ती तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी, प्रॉक्सिमा सेंचुरी या सेंटोरी भी लिखता है इंग्लिश में कहिएगा तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी, प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये इसका भी, इसका भी पता प्रॉक्सिमा सेंचुरी का भी जो है के बारे में किसने बताया? तो ये भी के बारे में बताया, के बारे में बताया। ये किसने बताया? तो यह भी गैलीलियो साहब ने। गैलीलियो का बहुत बड़ा योगदान है। देखिए अपवर्तक दूरबीन का भी खोज किया, बृहस्पति के चार उपग्रह और सूर्य कलंक या सूर्य सूर्य धब्बा के बारे में भी बताया, और साथ ही सूर्य के निकटवर्ती तारा जो प्रैक्सिमा सेंचुरी है, है ना, प्रैक्सिमा सेंटोरी जो है या प्रैक्सिमा सेंचुरी जो है, इसके बारे में भी किसने बताया? तो इसके बारे में भी, इसके बारे में किसने बताया? गैलीलियो साहब ने बताया, गैलीलियो ने। तो ये चार पॉइंट जो है आपका गैलीलियो साहब का, जो एक इतालवी खगोलवेत्ता थे, उनका हो गया। अब बात आती है न्यूटन साहब का। न्यूटन के बारे में तो आप जानते ही हैं, न्यूटन, न्यूटन साहब ने, है ना, ये जो है इनका जीवन काल 1642 से 1727, 1642 से 1727, ये इनका जीवन काल रहा 1642 से 1727 ईस्वी तक। तो इनका जो है जीवन काल 1642 से 1727 न्यूटन का रहा। ये एक ब्रिटिश भौतिकवेत्ता थे, है ना, ब्रिटिश भौतिकवेत्ता कौन? न्यूटन साहब एक ब्रिटिश भौतिकवेत्ता थे, आइजैक न्यूटन नाम था। इन्होंने वर्ष सोलह सौ अड़सठ में, सोलह सौ अड़सठ, सिक्सटीन सिक्सटी एट में परावर्तक दूरबीन, परावर्तक दूरबीन, है ना, परावर्तक दूरबीन जिसको आप रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप कहते हैं, रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप, इसका भी जो है इन्होंने खोज किया। किसने? न्यूटन साहब ने रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप का खोज किया। आप एक चीज देख पा रहे होंगे कि अगर आप यहां पर देखते हैं, केप्लर ने खोज किया अपवर्तक दूरबीन का। किसका? तो अपवर्तक दूरबीन का खोज किसने किया? केप्लर ने। और यहाँ न्यूटन साहब में आप देख रहे हैं, न्यूटन ने परावर्तक दूरबीन का खोज किया। किसका किया? परावर्तक दूरबीन, मतलब कि रिफ्लेक्टर, रिफ, रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप, और ये है रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप। तो ये अपवर्तक दूरबीन होगा तो गैलीलियो होगा, और परावर्तक दूरबीन होगा तो कौन हो जाएगा? परावर्तक दूरबीन में आपका न्यूटन साहब हो जाएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा, अपवर्तक दूरबीन और परावर्तक दूरबीन, है ना, इसमें मिस्टेक नहीं कीजिएगा। अपवर्तक दूरबीन होगा तो गैलीलियो होगा, परावर्तक दूरबीन होगा तो ये कौन हो जाएगा? न्यूटन साहब हो जाएंगे। अगर याद रखना है तो इंसिडेंस रे और रिफ्लेक्टेड रे, आपतित किरण तो पहले आएगा फिर जाएगा। तो पहले आया गैलीलियो, है ना, पंद्रह सौ चौसठ से सोलह सौ बयालीस, और ये सोलह सौ बयालीस से सत्रह सत्ताईस। तो पहले जो आया वो पहली किरण हो गई, मतलब कि जो अपवर्तक वाला होगा पहले, तो पहले कौन दिया? गैलीलियो ने दिया। तो गैलीलियो साहब का जीवन काल आप देखिए पहले है पंद्रह सौ चौसठ से सोलह सौ बयालीस, तो गैलीलियो पहले हो जाएगा। और न्यूटन ने परावर्तक दूरबीन तो आने के बाद इंसिडेंस के बाद रिफ्लेक्टेड होगा, तो अपवर्तन के बाद परावर्तन, तो ये जो परावर्तक दूरबीन होगा ये न्यूटन साहब बाद में हो जाएंगे। ये ट्रिक से आप इसको याद रख सकते हैं, है ना। तो ये हो गया। अब है हर्षेल, है ना, एक वैज्ञानिक हुए हर्षेल साहब, इनको भी देख लेते हैं हम लोग।
हर्षेल, H E R S C H E L, Herschel. इन्होंने इसका भी योगदान जो है भौतिकी में बहुत ज़्यादा रहा। तो इनका जो है 1805 में हर्षेल साहब ने 1805 में, है ना, 1805 में ये एक ब्रिटेन, ब्रिटेन के खगोलवेत्ता थे, ब्रिटेन खगोलवेत्ता, है ना, ब्रिटेन खगोलवेत्ता। हर्षेल, हर्ष, हर्षेल जो है ये 1805 इसमें ये ब्रिटेन खगोलवेत्ता थे और इन्होंने दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन किया। क्या किया? दूरबीन की सहायता से, दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन, से अंतरिक्ष का स्टडी या अध्ययन किया। देखिए उस समय में जो साधन उतना नहीं था, फिर भी इतना कुछ करना ये कम बात नहीं है। हर्षेल साहब ने 1805 में जो ब्रिटेन खगोलवेत्ता थे, दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन किया और क्या, और बताया कि विश्व केवल सौरमंडल तक सीमित नहीं है। और क्या कहा? विश्व केवल सौरमंडल तक सीमित नहीं है, विश्व सौर मंडल तक ही सीमित नहीं है। पहले लोग समझते थे कि सौरमंडल तक ही सीमित है, तो लेकिन हर्षेल साहब ने क्या कहा कि विश्व, एक तो पहले ये दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन किया, फिर विश्व सौरमंडल तक ही सीमित नहीं है, यह भी बात किसने कहा? यह भी हर्षेल साहब ने बताया। और क्या बताया? बल्कि यह सौरमंडल एवं आकाशगंगा नामक तारे का निकाय का अंश है। क्या बोला? नहीं है, बल्कि आकाशगंगा नामक, है ना, बल्कि यह सौरमंडल, बल्कि यह सौरमंडल स्वयं आकाशगंगा नामक तारा का निकाय है। स्वयं आकाशगंगा, स्वयं आकाशगंगा नामक तारा का निकाय है, तारा का निकाय है। उस समय इतना ज्ञान देना यह भी अपने आप में एक बहुत बड़ा बात है। तो हर्षेल ने दूरबीन के साथ साथ अंतरिक्ष का अध्ययन भी किया, विश्व सौरमंडल तक ही सीमित नहीं है यह भी बताया, और बल्कि यह भी कहा कि यह सौरमंडल स्वयं आकाशगंगा नामक तारा का निकाय है। ये जो पूरा सोलर सिस्टम है, ये जो पूरी सौरमंडल है, वो क्या है? आकाशगंगा नामक तारे का निकाय है। किसका निकाय है? आकाशगंगा नामक जो तारा है, जो आकाशगंगा नामक तारा है, इसका क्या है? निकाय है। इसी का जो है सिस्टम है। पूरा सौरमंडल आकाशगंगा नामक तारे का निकाय है, निकाय का अंश है या निकाय है का निकाय का अंश है, यह भी कह सकते हैं। मतलब निकाय का अंश ही अच्छा होगा, निकाय का हिस्सा है, मतलब एक छोटा सा सौरमंडल जो है आकाशगंगा नामक तारे के समूह का एक छोटा सा हिस्सा है, क्योंकि उस समय तक सौरमंडल को जानना बहुत बड़ी बात थी। और इन्होंने उस, उसके संबंध में भी कहा, कह दिया कि सौरमंडल जो है एक आकाशगंगा का क्या है, एक छोटा सा निकाय का हिस्सा, एक छोटा सा सिस्टम का हिस्सा है, जबकि आकाशगंगा और भी बड़ा है। इस अध्ययन के बाद मानव ने ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता को देखा। इसके बाद मानव ने क्या देखा? ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता को, ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता, असीमित व्यापकता, व्यापकता मतलब होता है उसकी महानता या उसको, उसका जो बड़ापन होता है, तो उसकी बृहत मात्रा को, ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता को, इसके बाद, किसके बाद, तो हर्षेल साहब के बाद, है ना, हर्षेल साहब के बाद मानवों ने क्या देखा, ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता को देखा कि ब्रह्मांड जितना सोचा जा रहा है उससे कई गुना बड़ा है और ये क्या है, धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। तो यह चीज जो है हर्षेल साहब ने, तो एक बार देख लेते हैं जोहान्स केप्लर ने क्या कहा कि यह जो है ग्रह जो है दीर्घवृत्ताकार कक्षा में घूमते हैं, सूर्य के चारों चक्कर लगाने वाले ग्रह जो है ये क्या होता है, अंडाकार पथ पर घूमते हैं। गैलीलियो साहब ने क्या कहा, जो इतालवी खगोलवेत्ता थे, इन्होंने केप्लर के विचार का समर्थन किया एक। दूसरा सोलह सौ नौ ईस्वी में अपवर्तक दूरबीन जो रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप है इसका भी खोज किया, और बृहस्पति के चार उपग्रह तथा सूर्य कलंक और सूर्य धब्बा सन स्पॉट का पता भी लगाया। सूर्य के निकटवर्ती तारा जो प्रॉक्सिमा सेंटोरी है उसके बारे में भी बताया, किसने, गैलीलियो ने। फिर न्यूटन साहब ने, न्यूटन ने सोलह सौ अड़सठ में परावर्तक दूरबीन रिफ्रैक्टर टेलीस्कोप का खोज किया, है ना। यहाँ अपवर्तक दूरबीन गैलीलियो और परावर्तक दूरबीन तो न्यूटन साहब ने खोज किया। हर्षेल ने अठारह सौ पाँच में, जो एक ब्रिटेन खगोलवेत्ता थे, दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन किया। दूरबीन की सहायता से क्या किया, अंतरिक्ष का अध्ययन। दूरबीन की सहायता से पहले अंतरिक्ष का अध्ययन किसने किया, तो हर्षेल साहब ने किया। और क्या बोला, विश्व सौरमंडल तक ही सीमित नहीं है, मतलब जितना सा आप सौरमंडल को जानते हैं उतना सा ही यूनिवर्स नहीं है, उससे ज्यादा है, है ना। विश्व सौरमंडल तक ही सीमित, विश्व सौरमंडल तक ही सीमित है, नहीं नहीं, विश्व सौरमंडल तक ही सीमित, सीमित नहीं है होना चाहिए, है ना, सिर्फ सौरमंडल तक ही सीमित नहीं है, मतलब कि इससे भी बड़ा है, सौरमंडल से भी कई गुना बड़ा है। बल्कि यह सौरमंडल जो है, है ना, सौरमंडल स्वयं आकाशगंगा नामक तारा का निकाय का अंश है। यह सौरमंडल जो है स्वयं आकाशगंगा नामक तारे का निकाय है। और ब्रह्मांड की असीमित व्यापकता का पता आदमी को किससे लगा, तो हर्षेल साहब के इससे लगा। तो किसी भी जो वैज्ञानिक हुए, खगोलविद हुए, उनका कोई भी योगदान कम और ज़्यादा नहीं है। जो आज जो हम लोग जान रहे हैं, जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास खगोलिकी का है, वो इन्हीं लोगों के, के दिए हुए आप कह सकते हैं बेसिक योगदान का जो इनका जो शुरू में रहा, उन्हीं के चलते तो आज हम लोग पढ़ रहे हैं, हम लोग हर चीज़ को जान रहे हैं। अगर ये लोग नहीं होते, ये हमारे हीरोज़ हैं, अगर नहीं होते तो खगोलिकी के बारे में आज इतना पता कहाँ से हो पाता। तो लाख लाख शुक्र है इनका। आज वीडियो को यहीं एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।